हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम। तो बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए एप्लीकेशन फॉर्म्स कब से आने वाले हैं या कब से आप लोग अप्लाई कर पाओगे बीएड के लिए, चाहे यूपी बीएड हो चाहे बिहार बीएड हो, ठीक है। और वन ईयर्स का बीएड, टू इयर्स का बीएड या फोर ईयर का बीएड, ठीक है, इसके संदर्भ में बात करेंगे। किस दिन से फॉर्म भरा जाएगा इस संदर्भ में बात करेंगे और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपका लगने जा रहा है उसके लिए भी बात करेंगे, ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ कि देखो फोर इयर्स का बीएड ना बिहार में ऑलरेडी कंटिन्यू है, ठीक है, यूपी में नहीं है। बाकी बिहार में फोर ईयर का बीएड चल रहा है, मतलब इंटीग्रेटेड जो है ना BA plus BEd four year का ऑलरेडी यहाँ पे कंटिन्यू है बिहार में, लेकिन यूपी में नहीं है। लेकिन इस साल से न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से इस साल से ये भी या, या मतलब यूपी में भी रेगुलेट हो जाएगा। क्लियर है? तो अगर यूपी के लिए हम बात करें, जैसे यूपी में जब आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म आने जा रहा है वो पंद्रह एक्सपेक्टेड है, पंद्रह मार्च, ठीक है। कल आपका, कल दस जनवरी है, ठीक है, और कल दस मार्च है और दस मार्च के बाद आपका इलेक्शन का रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद आपको एक हफ्ते, विद इन एक हफ्ते के अंदर आपको देखने को मिलेगा इसका फॉर्म, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा क्या है, केयरफुल आपको रहना है, क्योंकि अगर आप लोग फॉर्म में मिस्टेक कर देते हो तो फिर आगे भी आपको काउंसलिंग में प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो काउंसलिंग में आपको समस्या ना हो, ठीक है, सब कुछ स्मूथ रहे, उसके लिए आप कुछ सब कुछ अप्लाई करना है। जैसे कि आपका जो नाम होना चाहिए वो हाई स्कूल के नाम पर होना चाहिए। आपका जो हाई स्कूल में नाम है वही नाम आपको जब आप, आप ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो वहाँ पर वही नाम होना चाहिए। फादर्स का नाम भी हाई स्कूल से मैच करके होना चाहिए। मदर्स नाम बहुत ही आराम से इसको आप फिल करना है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ भी हाई स्कूल से ही आपको देख के भरना है, ठीक है। ईमेल आईडी बना लीजिए जिसके पास नहीं है, क्योंकि ईमेल ज़रूरी है। वहाँ पर आपको नोटिफिकेशन वो लोग भेजते हैं, मैसेज भेजते हैं। और आपका मोबाइल नंबर भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और मेल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इसके बिना काम नहीं हो पाएगा। मेल आपको बना लेना है, क्लियर है डियर। उसके बाद मोबाइल नंबर अपना देना है जो कि एक्टिव है, क्योंकि वहाँ पर ओटीपी आएगा, तो ये यूजफुल है। और ये तो आप सही से भरेंगे ही, ठीक है, जेंडर। उसके बाद देखो, उसके बाद उत्तर प्रदेश का मूल निवासी, ये वाला बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आ, ये भी काफ़ी क्वेश्चन पूछते हैं भैया, आप लोग काफ़ी क्वेश्चन पूछते हैं यहाँ से। यदि अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश का मूल निवासी है तो यस का चयन करना है, अथवा अन्यथा नहीं है तो नो करना है, ठीक है। यदि अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश का मूल निवासी है परंतु उसने शैक्षिक योग्यता हाई स्कूल, इंटरमीडिएट या स्नातक जो है उत्तर प्रदेश राज्य के बाहर से प्राप्त किया है, तो अभ्यर्थी को निर्देशक पुस्तिका में दिए गए प्रारूप आठ आठ के अनुसार ऑनलाइन आवेदन पत्र अपलोड करना होगा। तो ये चीज़ें आप बिल्कुल केयरफुली कर लेना। जिन अभ्यर्थियों ने हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, स्नातक उत्तर प्रदेश राज्य के किसी भी महाविद्यालय या विश्वविद्यालय से उत्तीर्ण किया है, ऐसे अभ्यर्थी अपना हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, स्नातक अंक तालिका या प्रमाण पत्र अपलोड करना है, ठीक है। उसके बाद ये आपका कैटेगरी आ जाएगा और जिस भी कैटेगरी में हैं आप, अगर ईडब्ल्यू है तो अगर आपको इसका बेनिफिट चाहिए तो आपके पास इसका प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है। एससी, ओबीसी, एसटी इनके पास अपना प्रमाण पत्र बनवा लीजिए, ठीक है। जो भी प्रमाण पत्र लगता है उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा, ठीक है, इस चीज़ को बनाकर रखिए और तभी आपको बेनिफिट होगा रिजर्वेशंस का, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पर पूरा मेंशन है, इसको पोस्ट करके आप इजीली पढ़ सकते हो और समझ सकते हो चीज़ों को। विकलांग जो है, दृष्टिबाधित जो है, फिजिकल चैलेंज जो है, उनके लिए भी क्या है, यदि अभ्यर्थी दृष्टिबाधित श्रेणी में आता है और संवर्ग का लाभ लेना चाहता है तो यस के सम्मुख क्लिक करना है आपको जब आप फिल फॉर्म फिल करेंगे। और अभ्यर्थी के पास मुख्य चिकित्सा अधिकारी अथवा उसके द्वारा गठित यथार्थ बोर्ड द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र निर्धारित प्रारूप में मूल रूप में होना चाहिए, ठीक है। तो प्रमाण पत्र बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ये सब चीज़ें बेसिक चीज़ें हैं, पिन कोड, ये सब चीज़, ठीक है, क्लियर है। तो आप लोगों का जो एप्लीकेशन फॉर्म आ रहा है वो एक्सपेक्टेड है आपका पंद्रह मार्च, ठीक है, यूपी बीएड की बात कर रहे हैं। साथ में मैंने ये आपको ट्वीट दिखाया था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ठीक है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 इन एक्शंस। तो यहाँ से एक क्या होता है कि हम लोगों को ना पॉजिटिव फीडबैक मिल रहा है कि इस बार डेफिनेटली लागू हो जाएगा। हालांकि दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस में बहुत ज़्यादा हलचल था, लेकिन कोविड की वजह से, क्योंकि कोविड था और अभी कोविड बहुत ज़्यादा कंट्रोल है, तो डेफिनेटली 2022 में लागू होने जा रहा है न्यू एजुकेशन पॉलिसी, ठीक है। तो बिल्कुल इंटीग्रेटेड आपका जो टीचर एजुकेशन प्रोग्राम है उसमें आप लोग एनरोल कर पाएंगे, क्लियर है। तो ये बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाएंगे four year integrated teacher teacher education जो प्रोग्राम है उसमें आप एनरोल कर सकते हैं आफ्टर ट्वेल्थ, क्लियर है। और वन ईयर का बीएड भी इसी साल से लागू होगा, लेकिन अभी ये नहीं पता है कि कब से स्टार्ट होगा, लेकिन ये चीज़ श्योर है कि हाँ वन ईयर का बीएड भी लागू होगा, टू ईयर का बीएड जैसे चल रहा है वैसे ही चलेगा, और फोर ईयर का इंटीग्रेटेड भी लॉन्च करने जा रहे हैं, ठीक है, क्लियर हो गया ये डियर। देखो ये कई बहुत सारे न्यूज़पेपर्स की कटिंग में इस पर भी वीडियो बनाया था कि नए सत्र से चार साल के बीए, चार साल के बीए बीएड और बीएससी बीएड कोर्स शुरू होंगे। तो यहाँ से भी न्यूज़पेपर्स का भी है कि जागरण ब्यूरो न्यू दिल्ली, तो यहाँ से भी एक पॉजिटिव फीडबैक मिला था वही चीज़ को, ठीक है। तो निश्चित रहिए आप लोग कि आपका होगा, होगा ही होगा, एप्लीकेशन फॉर्म डेफिनेटली आने वाला है। यूपी बीएड की बात करें और बिहार बीएड का तो मैंने कल आपको बताया था कि बिहार बीएड का जो न्यूज़ मिल रहा है कि वो तेईस जून से उनका एग्जामिनेशन शेड्यूल्ड है और पच्चीस अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा, 25 अप्रैल से, ठीक है। और 18 मई से विलंब शुल्क अगर करते हैं तो उसके लिए फ़ाइन भी आपका लगेगा। क्लियर है? तो इस पर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया है। तो बस यही एक न्यूज़ था कि बिहार में टू इयर्स का ये न्यूज़ है, टू इयर्स का। अभी इसमें बिहार में काफ़ी बच्चे पूछते हैं फोर ईयर का, लेकिन अभी उसका कोई भी अपडेट नहीं आया है, तो मैं इसके नहीं बता पाऊँगा। बट जैसे ही अपडेट आता है मैं आपको जानकारी प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। ये टू इयर्स टू वर्षीय जो बीएड होता है दो हज़ार बाईस में, उसके लिए है कि 25 अप्रैल से आपका आवेदन लिया जाएगा, ठीक है। और 23 जून एक्सपेक्टेड है आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट कर लिया जाएगा। और बिहार बीएड का क्या है कि इनका जो ऑफिशियल साइट है वो क्रैश हो गया था पिछली बार, और उसके बाद से अभी तक उन्होंने बनाया नहीं, लेकिन अभी वो जल्दी से लॉन्च करेंगे, वो भी न्यूज़ मिल रहा है। तो जैसी वेबसाइट यहाँ पे देखेंगे, जैसी वेबसाइट लॉन्च कर देते हैं ये लोग, तुरंत वहाँ पे आपका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग जुड़े रहिए, आपको बेहतरीन जानकारी मिलेगा बीएड से संबंधित। कुछ भी आपको क्वेरीज है पूछना है वो भी पूछिए, आपके डाउट्स वो क्लियर किया जाएगा। Thank you for watching this video. Next video फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।